lava storm 5G को दो हफ्ते ज़्यादा यूज़ करने के बाद मुझे इतना पता चल गया कि बजट 5G फ़ोन फाइनली अच्छे हो रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप भागो इसको खरीदने के लिए, क्योंकि काफ़ी लोग हैं जिनको मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। सवाल ये आता है कि आप कौन सी कैटेगरी में आते हो, जिनको ये खरीदना चाहिए या जिनको इसे दूर रहना चाहिए। इस वीडियो के थ्रू यही पता लगाएंगे। मेरा नाम है अभिजीत सिंह, आप देख रहे हैं Tecxplaination, और इसको मैं तीन हिस्सों में डिवाइड करूंगा, अच्छे में, बुरे में और कुछ ओके ओके चीज़ों में। और स्टार्ट करते हैं इसकी अच्छी चीज़ों से, जैसे कि इसका डिज़ाइन। जब ये फ़ोन मेरे पास पहली बार हाथ में आया, मैंने सबसे पहले ये चेक किया कि ग्लास बैक है या नहीं, क्योंकि ग्यारह हज़ार का फ़ोन है, 5G फ़ोन है, ग्लास बैक नहीं हो सकता, राइट? राइट ऐसा नहीं है <laughs> क्योंकि इसमें ग्लास बैक ही है और मैंने मल्टीपल सोर्सेस चेक किया है, येस ग्लास बैक के साथ आता है। हालांकि जो फ्रेम है वो आपको प्लास्टिक देखने को मिलता है, लेकिन स्टिल ग्लास बैक ग्यारह हज़ार फाइव जी फोन। एंड यही चीज़ मुझे स्टार्टिंग में ही एक्साइट कर गई, और जैसे जैसे मैं इस फोन को और यूज़ कर रहा था मुझे और अच्छी चीज़ें मिली, जैसे कि इसके जो बटन्स है काफ़ी ज़्यादा टैक्टाइल है, और इस प्राइस पॉइंट में यूजुअली इतने टैक्टाइल बटन आपको देखने को मिलते नहीं है। ये जो पूरा फील है, इन हैंड फील काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मुझे पूरा टाइम होल्ड करने में उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ज़्यादा भारी भी नहीं है। तो डेफिनेटली ये आपको इन हैंड फील भी प्रीमियम देगा और ग्लास तो और एनहांस कर रहा है उस फील को। कोई कैमरा आइलैंड नहीं है, पूरा फ्लश आपको एंड डिजाइन मिल जाएगा बॉडी में बना हुआ, लेकिन बम्प थोड़ा सा बड़ा है, फोन जो है टिकेगा नहीं यहाँ पे नीचे टेबल वगैरह पे, थोड़ा वॉबल करेगा, हिलेगा थोड़ा सा। तो ये एक छोटी सी प्रॉब्लम लगी मुझे, बट इतनी कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं थी। और जिनको ये फ्लैट साइड पसंद नहीं क्योंकि बैक से भी कर्व नहीं है, फ्रंट से तो ऑफकोर्स कर्व नहीं है, उनको थोड़ा सा यहाँ पे अलग सा लग सकता है क्योंकि बॉक्सी डिजाइन है। मुझे पर्सनली कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, मैं इजीली यहाँ पे इसको यूज कर पाया विदाउट एनी इशू। तो डिजाइन के मामले में मैं डेफिनेटली इसको गुड कैटेगरी में रखूंगा। लेकिन एक और चीज जो मैं गुड कैटेगरी में रखूंगा, इसका प्रोसेसर और इसका परफॉर्मेंस, वही डिस्कस करते हैं। प्रोसेसर के मामले में आपको Dimensity 6080 देखने को मिलता है, जो कि Redmi Note 13 में वैसे देखने को मिल रहा है, जो कि इसे तीन चार हज़ार महंगा है, बट इस प्राइस पॉइंट में अगेन आपको देखने को मिल रहा है अंडर 15,000, अराउंड 13,000 के। And day to day performance कोई इश्यूज नहीं है। गेमिंग भी काफ़ी अच्छे से हुई, सरप्राइजिंगली काफ़ी अच्छे से हुई। यहाँ पे कहीं गेमिंग रिव्यू आ रहा है, आप देख सकते हो, मुझे कोई ऐसा इशू नहीं हुआ, स्पेशली अगर आप इस प्राइस पॉइंट को कंसिडर करते हो। बाकी आप app switching, app scrolling, social media, emails या कुछ भी आप ऐसे बेसिक काम कर रहे हो, आपको कोई इशू नहीं आने वाला। हैवी टास्क करोगे तो थोड़ा लैग करेगा डेफिनेटली, जैसे पेमेंट वगैरह के लिए आप ऐप खोलते हो तो उसमें थोड़ा जब कैमरा खुलता है स्कैन करने के लिए वहां पे लैग करेगा और आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, लेकिन स्टिल बारह तेरह हज़ार चौदह हज़ार के हिसाब से एक फाइव जी फोन के हिसाब से मुझे फिर भी काफ़ी अच्छा लगा इसका परफॉर्मेंस ओवरऑल। स्टोरेज भी आपको one twenty eight G B U F S two point two देखने को मिलती है, और जो बेंचमार्क्स है वो भी डिसेंट थे। जो सी पी यू थ्रॉटल है जैसे कि आप देखते हो 91% के साथ आया और कोई रेड एरिया नहीं था। जो गीक बेंच है ये रहे आपके सामने स्कोर्स, मुझे काफ़ी डिसेंट लगे। मैं ये नहीं कहूँगा बेस्ट है इस कैटेगरी में, लेकिन डेफिनेटली एक अच्छे स्कोर आपको दे रहा है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। और यही इसकी यूएसपी है कि अच्छी परफॉर्मेंस आपको दे रहा है एक डिसेंट प्राइस पॉइंट पे। लेकिन सिर्फ परफॉर्मेंस अच्छी हो और बैटरी खराब हो उससे थोड़ा मज़ा फीका हो जाता है, राइट? बट ऐसा इस केस में नहीं है, क्योंकि अच्छी चीज़ एक और हम नेक्स्ट डिस्कस करने वाले हैं, इसकी बैटरी।
5000 थाउज़ेंड की बैटरी आपको देखने को मिल जाती है, एक दिन इजीली निकल जाती है और ये मैं कहूँगा कि काफ़ी अच्छा है इस प्राइस पॉइंट के लिए। मैंने इसको एक दिन से ज़्यादा भी चलाया और इसके साथ आपको 33 वॉट का चार्जर इनबॉक्स ऑफकोर्स देखने को मिलता है, जो कि इसको डेढ़ घंटे के अराउंड फुल चार्ज करता है। तो चार्जिंग थोड़ी तेज़ हो सकती थी, लेकिन आपको एक फुल डे यूज़ करने वाला maybe more than one day depending कि आप कितना यहाँ पे हैवी काम कर रहे हो, आपको फ़ोन देखने को मिल जाएगा। और एक अच्छा पॉइंट है क्योंकि यूजुअली अगेन बजट फोन्स में हमेशा अच्छी बैटरी नहीं आती है, बट इसमें आपको अच्छी सी बैटरी देखने को मिल जाती है, आप इजीली फुल डे चला सकते हो, कोई वायरलेस चार्जिंग नहीं है। ऑफकोर्स ग्यारह हज़ार में तो कोई एक्सपेक्ट भी नहीं करना चाहिए आपको यहाँ पे। तो ये डेफिनेटली आपके लिए यहाँ पे एक अच्छा बैटरी वाला फ़ोन है। अगर आप पावर यूजर हो जो फुल डे यहाँ यूज़ करने वाले हैं फ़ोन को, बैटरी आपको यहाँ पूरा साथ देगी। और एक और चीज़ आपको साथ देगी इसके एक्स्ट्रा फीचर्स, अब वही डिस्कस करते हैं। एक्स्ट्रा फीचर्स में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है headphone jack, yes flagship feature आपको देखने को मिल रहा है इस पे। एनीवे आपको यहाँ पे टाइप सी भी देखने को मिल जाती है, जो कि अगेन यूएसबी 2.0 है, यही एक्सपेक्टेड था। ब्लूटूथ 5 और वाईफाई 5 देखने को मिल जाता है, अगेन काफी अच्छा है इस प्राइस के हिसाब से। और साथ में इसमें आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड माउंटेड देखने को मिलता है, जो कि बहुत फास्ट था, बहुत रिस्पॉन्सिव और एक्यूरेट था, मुझे कोई इशू नहीं हुआ, इजीली हर टाइम अनलॉक हो रहा था, एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। हालांकि हर चीज़ अच्छी नहीं है, इसमें आपको देखने को मिलता है कि जो हैप्टिक्स हैं वो उतने अच्छे नहीं है, मतलब वो जो एंशिएंट गैंग गैंग वाले होते हैं ना वो आपको देखने को मिलते हैं। जो 5G बैंड्स है वो आठ 5G बैंड्स तो है, लेकिन अगर आप किसी लो सिग्नल वाले एरिया में होगे तो आप 4G पे ही जाओगे। मेरा ऑफिस में जैसे लो सिग्नल था वहां पे 4G ही चला, लेकिन घर पे नॉर्मली 5G आप चला सकते हो जहां पे स्ट्रॉन्ग सिग्नल है थोड़ा सा। और यहाँ पे आपको बेसिकली देखने को मिलता है सिंगल स्पीकर, वेल वो एक्सपेक्टेड था लेकिन थोड़ा सा टिनी है, मतलब ऐसे बेस कम है उसमें, तो ये चीज मुझे लगी। बट स्टिल कंसिडरिंग इसका जो प्राइस है ना, मुझे काफी अच्छा लगा यहाँ पे ये एक पैकेज, और मैं इसको इसीलिए गुड कैटेगरी में डालूं, लेकिन हर चीज गुड कैटेगरी में नहीं जा सकती है, ओके कैटेगरी में भी जाएगी। स्टार्टिंग विद इसका डिस्प्ले। अब डिस्प्ले में आपको यहाँ पे 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले मिल जाता है 6.78 इंचेस का, लेकिन वो एलसीडी। यस, एक ये थोड़ा सा पॉइंट था जो शायद इस प्राइस पॉइंट में और वो अचीव नहीं कर पाए with glass back and all. तो जो लोग ओलेड चाहते हैं उनको डेफिनेटली यहाँ थोड़ा सा निराशा होगी क्योंकि ये एलसीडी स्क्रीन है। हालांकि आपको वाइड वाइन एल वन देखने को मिल जाता है यहाँ पे, लेकिन आप फोर के एच डी आर नहीं चला सकते या यूट्यूब एच डी आर नहीं चला सकते, कुछ भी एच डी आर नहीं चला सकते। बेसिकली टू के मैक्सिमम चलेगा यूट्यूब पे, फोर के तो चलेगा ही नहीं। और जो ओवरऑल वो रिचनेस होती है ना ओलेड की, वो मिसिंग है डेफिनेटली। मतलब बेस्ट स्क्रीन नहीं है, लेकिन काफी अच्छा आपको यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, इसलिए मैंने इसको ओकेइश कैटेगरी में रखा। जो इसके यहाँ पे साइड बेजल्स हैं वो भी ठीक ठाक बड़े हैं, चिन भी अच्छी खासी बड़ी है। वैसे एक चीज मगर अच्छी है, इसमें गोरिल्ला ग्लास 3 दिया हुआ है, लेकिन वो इतने कॉन्फिडेंट है इसमें गोरिल्ला ग्लास 3 में कि उन्होंने स्क्रीन प्रोटेक्टर ही नहीं अप्लाई करके दिया, जो कि बजट कैटेगरी में एटलीस्ट इनको देना चाहिए था। तो ये माइनर छोटी मोटी चीजें जैसे कि एलसीडी डिस्प्ले है, टू के से ऊपर नहीं जाता है और ऑफकोर्स कोई स्क्रीन प्रोटेक्टर नहीं है, और जो बेस्ट कलर्स नहीं प्रोड्यूस करता है ये ओवरऑल एलसीडी की वजह से, उसकी वजह से मैंने इसको ओकेश कैटेगरी में रखा। अगर आप एक बिंज वॉचर है जो कंटेंट बहुत फोन पे देखते हैं, शायद आपको उतना मजा नहीं आया, लेकिन अगर आपको normal day to day use के लिए लेना है, सोशल मीडिया ईमेल्स वगैरह के लिए, कोई इशू नहीं आपको आने वाला है। लेकिन एक और चीज़ जो आपको इशू ज़्यादा नहीं देने वाली, थोड़ा बहुत इशू देगी, वो है इसका सॉफ्टवेयर।
अब सॉफ्टवेयर के मामले में आपको यहाँ पे अग्नि ओएस देखने को मिलता है जो कि एंड्रॉइड 13 बेस्ड है। एंड ये चीज़ मुझे सबसे खराब लगी कि आउट ऑफ द बॉक्स ये एंड्रॉइड 14 में नहीं आया। अनदर थिंग जो इसको और खराब बनाती है वो है कि इसको एक ही साल का एंड्रॉइड अपग्रेड मिला, तो मतलब 13 से 14 तक ही जाएगा, हालांकि सिक्योरिटी अपडेट दो साल की है। तो ये चीज़ मुझे आउट ऑफ द बॉक्स खराब लगी। बाकी सॉफ्टवेयर में ब्लोट्स नहीं है, सरप्राइजिंगली इस प्राइस पॉइंट पे भी वो ब्लोट्स नहीं दे रहे हैं। और यहाँ पे जो overall day to day performance थी, जो रैम मैनेजमेंट थी, वो भी कोई इशू नहीं दे रही थी। मतलब स्क्रॉल कर रहे हो या यूजुअली नॉर्मल अपना डे टू डे काम कर रहे हो, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली, आप अच्छे से यहाँ पे मैनेज कर पाओगे सब कुछ। और ये चीज अगेन आपको इस प्राइस पॉइंट पे इजीली देखने को नहीं मिलती है। जो रियलमी वगैरह फोन था वो ब्लोट से भर देते हैं, एड से भर देते हैं, या आपको सॉफ्टवेयर उतना यहाँ पे स्मूथ नहीं मिलता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। लेकिन फॉर द मोस्ट पार्ट मतलब एक तेरह हज़ार के फोन से आप जितना एक्सपेक्ट करके चलते हो सॉफ्टवेयर स्मूथ था। जो मेन प्रॉब्लम इसकी है वो अगेन ये है कि अग्नि ओएस में ज़्यादा अपडेट्स नहीं आ रही हैं और एंड्रॉइड 14 जो कि अभी चल रहा है उस पर ही रुक जाएगा यहाँ। ये चीज अगर वो इंप्रूव कर लेते, मे बी अगर दो साल के अपडेट्स दे देते, शायद यहाँ पे मैं इसको गुड कैटेगरी में रख देता। बट फिलहाल के लिए जैसा ये चल रहा है अग्नि ओएस या जो भी है ये लावा का सॉफ्टवेयर, ये ओके इश कैटेगरी में आ रहा है। आप मुझे बताओ वैसे आपको क्या लगता है कि कितने साल का सॉफ्टवेयर अपडेट देना चाहिए? मेरे हिसाब से पर्सनली हर फोन, चाहे वो आठ नौ हज़ार का हो, चाहे वो बारह तेरह या एक लाख का क्यों ना, मिनिमम दो साल का तो होना ही चाहिए और latest out of the box होना चाहिए। बाकी आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में जाके। अब हम चलते हैं इसके कुछ बुरी चीज़ों में। बुरी चीज़ एक ही बची है जो कि आप लोगों ने गेस कर ली होगी, कैमरा। लेकिन उससे पहले अगर आपकी हेल्प हो रही है, आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल रही है इस वीडियो से, लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब करो अगर आपको ऐसी और videos देखनी है। और अगर आप ये फोन खरीदना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आप वहां से प्लीज बाय कर लीजिए, आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं लगने वाला, मुझे थोड़ा सा कमीशन मिलेगा और चैनल की हेल्प हो जाती है ताकि मैं ऐसी videos और बनाता रह सकूँ। तो अगर पॉसिबल हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है जो, उससे जाके बाय कर लीजिए। अब चलते हैं वीडियो में वापस। कैमरा के लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, यहाँ आ रही होगी कहीं पे, लेकिन मैं आपको एक बेसिक ओवरव्यू दे दूं, कैमरा इसके अच्छे नहीं है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। स्पेशली इसका फ्रंट कैमरा जो कि टमाटर जिसने मुझे बना दिया था, फॉन्ट लाल, मेरी पगड़ी पूरी लाल, मतलब मैं याद नहीं करना चाहता वो टाइम। डेफिनेटली आपको इसके कैमरा पे भरोसा नहीं करना चाहिए, कैमरा फोन नहीं है किसी भी हालत में। हाँ, जो सीनरी एंड लैंडस्केप वगैरह उसकी आप अच्छे से ले सकते हो, लेकिन अल्ट्रा वाइड में नहीं ले सकते क्योंकि कलर्स नहीं है, नाइट में नहीं ले सकते क्योंकि नाइट मोड बहुत बेकार है, और फोर के वीडियो तो शूट ही नहीं करता है, टू के वीडियो ही शूट करता है। बाकी अगर आप डिटेल देखना चाहते हो तो यहाँ पर है। कोई और क्वेश्चन है जो शायद आप थोड़ा डिस्कस करके यहाँ पे पता लगाना चाहते हो इस फोन के बारे में, तो उसके लिए डिस्कॉर्ड चैनल ज्वाइन कर लो, वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां पे मैं मोस्टली एक्टिव रहूंगा और डायरेक्टली आंसर कर पाऊंगा और हम डिस्कशन कर सकते हैं पूरी। बट फिलहाल ये था इसके कैमरा के बारे में। अब फाइनल डिसाइड करते हैं कि आपको इसको लेना चाहिए या नहीं। अगर आप कैमरा सेंट्रिक यहाँ पे फ़ोन नहीं लेना चाहते या आपको सॉफ्टवेयर के जो अपडेट्स है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, देन ये फ़ोन आपके लिए अच्छा है। लेकिन अगर आप एक अच्छा कैमरा वाला फ़ोन ढूंढ रहे हो और आप चाहते हो कि पाँच छः साल चले with proper software update, then maybe आपको थोड़ा महंगा फ़ोन देखना पड़ेगा जो कि इस चीज़ को सपोर्ट करे। ये उन फ़ोन्स में से नहीं है। बाकी गेमिंग, परफॉर्मेंस, 5G सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, तो उस मामले में आप कवर्ड हो। लेकिन अगर आपको सॉफ्टवेयर चाहिए और आपको अगर इस सेगमेंट का best camera चाहिए, देन डेफिनेटली आप इसको अवॉइड कर सकते हो। एंड अगर आप थोड़ा बजट बढ़ाओगे तो आप definitely OnePlus Nord C three Lite को चेक कर सकते हो, जिसका रिव्यू यहाँ आपको देखने को मिलेगा।
और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है, कर लीजिए। अभी भी कोई क्वेश्चन है कमेंट कर सकते हो, डिस्कॉर्ड चैनल ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ डिस्कशन करेंगे। और सब्सक्राइब करना मत भूलना, मैं बार बार याद लाता हूँ आपको। फिलहाल मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।